The all important report from the All India Institute of Medical Sciences, New Delhi, यानी कि AIIMS, to the CBI in Sushant Singh Rajput case has now finally arrived. It has been submitted to CBI और इसमें ये लिखकर आया है कि सुशांत सिंह की डेथ में कोई भी पॉइजनिंग का मामला सामने नहीं आया है। नाउ मैं आपको याद दिला दूं कि जब विसरा रिपोर्ट आई थी पहली बार जेजे हॉस्पिटल से, जब मुंबई पुलिस इस केस की जांच कर रही थी, तब भी यही लिख कर आया था कि पॉइजनिंग का जो मामला है वो इस केस में नहीं दिख रहा है। And on that front there was a clean chit given. But जो AIIMS की रिपोर्ट अब आई है उसमें भी यही लिख कर आया है। हालांकि AIIMS ने कहा है कि ये कंक्लूसिव रिपोर्ट है विदाउट एनी कंफ्यूजन, बट फिलहाल इतना ही पता है कि पॉइजनिंग का मामला सामने नहीं आया है। इसके अलावा इस AIIMS की रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि मुंबई हॉस्पिटल, मुंबई के जिस हॉस्पिटल में, कूपर हॉस्पिटल में इस जो ऑटोप्सी हुई थी, उस रिपोर्ट्स में कुछ कमियां थी और ये उन्होंने रिपोर्टेडली कहा है अपनी रिपोर्ट में। इसके अलावा जो फाइंडिंग्स हैं वो अभी तक पता नहीं चली है, बट कहा ये जा रहा है और बहुत ही कंफर्म सोर्सेज से और बहुत ही रेप्यूटेड पब्लिकेशन से रिपोर्ट कर रहे हैं कि सुशांत सिंह का मामला CBI अब भी अबेटमेंट ऑफ सुसाइड के ट्रैक पर ही लेकर उसको इन्वेस्टिगेट कर रही है, which is what the original FIR of Sushant Singh father has stated. लेकिन आपको याद होगा कि जब स्टेटमेंट्स लिए गए फैमिली के तो उन्होंने कहा कि फाउल प्ले इन्वॉल्व हो सकता है और ये मर्डर भी हो सकता है। पर कल जो स्टेटमेंट आया था CBI का, उसमें ये कहा गया था कि सारे एंगल्स ओपन है, अभी भी कोई एंगल क्लोज नहीं है। तो हालांकि ये जो रिपोर्ट्स आ रहे हैं about CBI getting the report from AIIMS is what is being reported through sources, लेकिन CBI की तरफ से अब भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है। So we can assume that कि इन्वेस्टिगेशन तो वैसे अब चल ही रही है, लेकिन अबेटमेंट ऑफ सुसाइड जो है उसके ऊपर फिलहाल ये जो इन्वेस्टिगेशन है वो ज़्यादा फोकस हो सकती है इस रिपोर्ट के बाद। दूसरी बात ये कि जो CBI का सेकेंड राउंड ऑफ investigation है वो अब मुंबई में शुरू होने वाला है, ऐसी भी खबरें आ रही हैं और इसमें क्या निकल कर आता है that we have to wait and watch. पर फिलहाल के लिए even as we speak Rhea Chakraborty और showik chakraborty की जो बेल एप्लीकेशन है वो बॉम्बे हाई कोर्ट में उसकी हियरिंग चल रही है और उस पर आर्ग्यूमेंट्स भी चल रहे हैं। जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है उन्होंने बहुत ही क्लियर टर्म्स में इस बेल को अपोज करते हुए कहा है that Rhea and Showik Chakraborty are an active member of a drug syndicate और उन्होंने सुशांत सिंह को ड्रग सप्लाई किए हैं, तो ये और भी बड़ा क्राइम है। Consuming the drugs in the eyes of the law of the N D P S Act is not that big a crime जितना कि सप्लाई करना है। That becomes peddling of drugs which is an even more serious offence. इसीलिए उनके ऊपर 27A वाला जो सेक्शन है NDPS का वो लगाया गया है और इसीलिए कोर्ट में उनको बेल लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किलें हो रही है। अब बॉम्बे हाई कोर्ट में उनकी हियरिंग तो चल रही है, लेकिन NCB is once again opposing it tooth and nail. और वहीं rhea chakraborty की जो साइड है, जो उनके लॉयर है, वो उसको टेक्निकल टर्म्स पर फाइट करने की ट्राई कर रहे हैं। They are trying to say कि 59 ग्राम्स ही था Not a very big amount of drugs, उन्होंने कोई पेमेंट नहीं की है अपने डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से, so that means illicit trafficking का जो मामला है वो नहीं बनता है। और काफ़ी सारे जो डेफिनेशंस हैं वो अलग-अलग टाइप के जो फाइनेंसिंग के डेफिनेशंस हैं वो क्या कहते हैं उस हिसाब से ये उस पर लागू नहीं होता है। वो सारी चीज़ें अब हियरिंग हो रही है बॉम्बे हाई कोर्ट में, बहुत जल्द पता चलेगा whether they can secure a bail और नॉट। जो रिया की टीम है वो ये भी कह रही है कि बाकी जो इस केस में अक्यूज थे, जो अरेस्ट हुए थे, उनको बेल मिल गई बट इन दोनों को नहीं मिली है। इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि this case, uh, has obviously been given to CBI by the sanction of Supreme Court, और सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये भी कहा था कि इस केस के, uh, साथ जुड़े हुए जितने भी केसेस हैं वो आप इन्वेस्टिगेट कर सकते हो। So which is why, uh, it all started with CBI and, uh, उसी के चलते NCB का इस केस में की एंट्री हुई और फिर बाकी एजेंसीज जो ईडी हैं या फिर एनआईए की मैंने आपको बात की थी पहले, जो अभी तक ऑफकोर्स हुआ नहीं है, but if it happens it's all connected right to Sushant Singh. So उस वजह से also it's, it's got its tentacles spread everywhere and it's not that clear cut और it's not that open and shut kind of a case जो पहले जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई थी मुंबई पुलिस की तब लग रहा था। But coming back to the AIIMS report, अब इसमें ये भी जानना ज़रूरी है कि पिछले हफ्ते जब, अ, सुशांत सिंह के जो लॉयर है विकास सिंह, उन्होंने कहा था कि दे आर गेटिंग फ्रस्ट्रेटेड और उनको एक एम्स के डॉक्टर ने ही कहा था फोटोज़ देखने के बाद कि 200% it's a murder and it's not a suicide. तो उसके अगेंस्ट में या उसको रिप्लाई करते हुए सुधीर गुप्ता जो है, जो एम्स के चीफ है, जो इस प्रोब को भी हेड कर रहे हैं, उन्होंने कहा है कि कोई भी डॉक्टर फोटोज़ देखकर नहीं बता सकता कि एग्जैक्टली ये मर्डर है या सुसाइड है। They have to conduct a thorough investigation which is what they are doing in a very professional and conclusive way. और दूसरी ओर CBI ने भी यही कहा है कि they are conducting this investigation in a very professional manner and right now as it stands जो CBI को मिला है एम्स से वो तो रिपोर्ट सही आ रही है कि it was not a case of poisoning, but बाकी जो कॉजेज हो सकते हैं डेथ के उसके ऊपर कोई भी कंफर्म्ड रिपोर्ट्स या सोर्सेज की तरफ से कोई भी बात ऐसी आई नहीं है जो नोटवर्दी हो। और ऑफ कोर्स जैसा कि आप जानते हैं CBI की तरफ से भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है। तो once again all we can do is wait and watch. इस पूरे डेवलपमेंट को आप कैसे देखते हो, what are your thoughts, please let me know in the comment section. Needless to say, if you like these videos then you can subscribe, it's free, and you can click on the bell icon, and thank you so much for watching.